तो फ्रेंड्स सबसे पहला यहाँ हमारा क्वेश्चन है, ए एपीफाइट्स वे पौधे हैं जो अन्य पौधे पर निर्भर रहते हैं। इसका चार ऑप्शन है। सही आंसर दोस्तों इसका बी हो जाएगा, यांत्रिक अवलंब के लिए। उसके बाद फ्रेंड हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, शुष्क जलवायु के लिए भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधे को कहते हैं। तो अधिपादप, मरुद्भिद, जलोद्भिद, उसके बाद मध्यपाद। तो इसका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, जैसे आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो हमारा तीसरी क्वेश्चन है, देख सकते हैं विटीकल्चर जाना जाता है। तो इसके चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं संतरे के उत्पादन को, अंगूर के उत्पादन से, सेब के उत्पादन से, केसर के उत्पादन से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, अंगूर के उत्पादन से विटीकल्चर जाना जाता है। उसके बाद फ्रेंड जो हमारा यहाँ चौथा क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, विज्ञान की वह शाखा जिसमें आनुवंशिक जेनेटिक अभियांत्रिक के द्वारा मानव प्रजाति में सुधार लाया जाता है या जानी जाती है। यूथेनिक्स के नाम से, यूजेनिक्स के नाम से, एंथोलॉजी के नाम से, यूफे यूफेनिक्स के नाम से। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यूजेनिक्स के नाम से। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप पांचवा क्वेश्चन हमारा देख सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन फ्रेंड कुछ इस तरह का है, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड आपको बहुत अच्छे से पता है, इसका चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, एंटो एंटोमोलॉजी कहते हैं कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को। उसके बाद जो हमारा पांचवा की छठा क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, हर्पेटोलॉजी में अध्ययन किया जाता है सरीसृपों का, उभयचरों का, सरीसृपों उभयचरों का और पक्षियों का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सरीसृपों और उभयचरों का हर्पेटोलॉजी में अध्ययन किया जाता है। उसके बाद छठे सातवें क्वेश्चन की तरफ अगर हम आएंगे, सातवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं, जंतु विज्ञान की वह शाखा को क्या कहते हैं जिसमें प्राणी मात्र के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है? तो जीव पारिस्थितिक, सामाजिक अध्ययन, पारिस्थितिक और मानव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जीव पारिस्थितिक। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आठवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। जीव विज्ञान नाम दिया गया है अरस्तु, लैमार्क, डार्विन और लीनियस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, लैमार्क। उसके बाद फ्रेंड हम चलते हैं इसके अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कुछ इस तरह है, वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा विधा को क्या कहते हैं? तो आपको चार ऑप्शन देखने को मिले, इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी, जेरेंटोलॉजी। जी हाँ, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं अपने दसवें नंबर क्वेश्चन पे। दसवें क्वेश्चन पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया है। जियो के निम्नलिखित प्रकारों पर विचार कीजिए, चमगादड़, दूसरा मधुमक्खी, तीसरा पक्षी, उपयुक्त में से कौन सा रे परागणकारी है? तो इसका दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा, वन टू थ्री तीनों ही परागणकारी है। उसके बाद ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ आते हैं तो ग्यारह क्वेश्चन भी फ्रेंड आप देख सकते हैं कुछ इस तरह है। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, चमगादड़, भालू, कृंतक उपयोग में से किस प्रकार के जंतु में शीत निष्क्रियता की परिघटना का प्रक्षेपण किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक, दो और तीन, तीनों ही में दोस्तों किया जाता है, चमगादड़, भालू और कृंतक में। उसके बाद फिर हम आते हैं इसके अगले क्वेश्चन पे, जो हमारा बारहवें नंबर का क्वेश्चन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव अन्य तीन जीवों के वर्ग में नहीं है? तो केकड़ा, बरूथी, बिच्छू और मकड़ी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केकड़ा दोस्तों, केकड़ा सबसे अलग है। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं इसके अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ आप देख सकते हैं पांडा भी उसी कुल का जिसका कि भालू, बिल्ली, कुत्ता, खरगोश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड भालू। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं इसके अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ आप देख सकते हैं चार ऑप्शन आपको दिख गया। मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग होने वाली कीट भच्ची मछली कौन सी है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन सी गैम्बूसिया। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं इसके अगले क्वेश्चन पे, जो कि पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है। अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वातक तंत्र से, वातक तंत्र से करते हैं। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं सोलह नंबर के क्वेश्चन पे, आप देख सकते हैं ऑक्टोपस क्या है? ऑक्टोपस तो एक संधिपाद है, सुलचर्मी है, एक हेमिकार्डा है, एक मृदि कवची है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। उसके बाद हम आते हैं इसके अगले क्वेश्चन पे, तो यहाँ आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक संगम है? भेड़ी, भेड़िया, वालरस, सील और हिरन। तो फ्रेंड इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वारलस। उसके बाद फ्रेंड हम सत्रहवें नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं टिक और माइट्स, टिक और माइट्स वास्तव में होते हैं मकड़ी वंशी, क्रस्टेशियाई कीट और बहुपात। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मकड़ी वंशी। उसके बाद हम चलते हैं इसके अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है? तो अंडा, डिंभक, कोशित और पूर्ण कीटक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड कोशित। उसके बाद चलते इसके अगले क्वेश्चन पे, यहाँ आप देख सकते हैं घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रृंखला, मतलब श्रृंखला पिदाकू, चैन वाइपर, नागराज किंग कोबरा, करेट और क्रकच करेली पदाकू। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Nagraj king cobra है ऐसा जो घोंसला बना के रहता है, बाकी सभी सांप बिल में रहते हैं। उसके बाद फ्रेंड हम आते हैं बीसवें नंबर क्वेश्चन पे। तो यहाँ आप देख सकते हैं सर्पों की वृष ग्रंथियां किसकी समांग है? तो आपको चार ऑप्शन देखने को मिले हैं, मछलियों के, रे मछलियों के, स्तनियों के वसा, कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ऑप्शन डी। तो टोटल दोस्तों इतने क्वेश्चन थे, आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में दोस्तों आपको बहुत काम आएंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।